बच्चों, आज हम पढ़ेंगे हिंदी फर्स्ट, पाठ बारह, वीर बालक। प्रस्तुत एकांकी के रचयिता हिंदी के प्रसिद्ध नाटककार डॉक्टर राम कुमार वर्मा है। ओके, पात्र का परिचय, कल्याणी एक ग्रामीण स्त्री, बलकरण कल्याणी का पुत्र, तैमूर भारत पर हमला करने वाला मंगोल आक्रमणकारी, ज़फ़र अली तैमूर का सरदार और अली बैग तैमूर का सिपाही, कुछ ग्रामीण। पहला दृश्य, कल्याणी अंगीठी के पास बैठी हुई कोयले डालकर आग तेज कर रही थी, कर रही है, साथ ही एक गीत गुनगुनाती जा रही है। उसका लड़का बलकरण तखत पर बैठा एक पत्थर के टुकड़े पर अपना चाकू तेज कर रहा है। बलकरण चाकू तेज करते हुए, माँ यह तुम क्या गुनगुना रही हो? इस पत्थर पर मेरा चाकू मानो तेज नहीं हो रहा। कल्याणी, क्या तेरा चाकू भी मेरा गाना सुन रहा है? पास आकर मोड़े पर बैठते हुए, पर आज तुझे चाकू तेज करने की क्यों सूझी? आज तो तेरी वर्षा वर्षगांठ है। बलकरण, वर्षगांठ? मेरी वर्षगांठ पर तो हथियारों की पूजा होनी चाहिए। माँ, मुझे माँ पूजा, हाँ तो मैं, हाँ माँ, क्या यह वर्षगांठ वैसी ही होगी जैसे पारस पारसाल हुई थी? चाकू रोक देता है। कल्याणी, हाँ बिल्कुल वैसी ही। इस वर्षगांठ पर तू पूरे बारह वर्ष का हो गया बेटा। मैं तुझे आशीर्वाद देती हूँ कि इसी तरह तेरी बहुत सी वर्षगांठ मनाई जाए तो दिन दुना रात चौगुना बढ़े। बलकरण, माँ बताओ आज वर्षगांठ में क्या क्या करो करोगी? कल्याणी, क्या करूँगी क्या करूँगी? अपने प्यारे से प्यारे बेटे को नहलाऊंगी, चंदन लगाऊंगी, फूल की माला पहनाऊंगी। फिर आज मैंने तेरे लिए बहुत सी बहुत अच्छी अच्छी मिठाइयाँ बनाई हैं, देख उस कोने में रख रखी हुई हैं। मिठाइयाँ के साथ खीर खिलाऊंगी और तुझे आशीष दूंगी। बलकरण, पर माँ मेरे साथ तुझे भी खाना पड़ेगा, तुझे भी अपनी वर्षगांठ आज ही मनानी पड़ेगी। अभी नहीं, मेरे साथ मैं अकेला अकेले इतनी मिठाइयाँ नहीं खा सकता। कल्याणी, तेरे खाने के बाद खा लूँगी, बस दूध भर जा भर आ जाए, खीर बनने में कितनी देर लगती है। बलकरण, अभी दूध नहीं आया। कल्याणी, सूरज चल आया।
अभी तक सुजान दूध लाया ही नहीं, न जाने क्यों नहीं लाया। बलकरण, मैं ले आऊँ? कल्याणी, सुजान आता ही होगा बेटा, तू कहाँ जाएगा? बलकरण, सुजान का घर ही कितनी दूर है, रास्ते से हटकर उत्तर की तरफ है ना? उस शीशम के पेड़ के नीचे ही तो उसकी झोपड़ी है, मैं अभी ले आऊँगा। कल्याणी, तू ऐसी बात करता है तो जा, पर जल्दी ही लौटना, आज तेरी वर्षगांठ है। बलकरण, मैं अभी लौटकर आ, आया। उठता है, मुझे एक बर्तन दे दो और यह चाकू अब काफ़ी तेज हो गया है, इसे मैं अपने पास रखूँगा। कल्याणी, चाकू तेरे पास काम किस काम आएगा? अच्छा यह ले बर्तन बर्तन देती है, पर जल्दी ही लौटना। बलकरण, अच्छा माँ, मैं अभी आया। प्रस्थान। कल्याणी बलकरण की ओर देखती हुई, मेरा भोला बच्चा से अभी से कैसी वीरता की बात करता है। संतोष की सांस लेता है लेकर बलकरण मेरा बेटा। अंगीठी के पास आकर आग ठीक करती है। मेरा साहसी बच्चा। फिर आग ठीक करती है। थोड़ी देर तक स्तब्धता रहती है। फिर भयानक शोर और भगदड़। कल्याणी झिझक कर खिड़की के से बाहर देखने लगती है। शीघ्रता से एक हिंदू ग्रामीण प्रवेश करता है। हिंदू ग्रामीण घबराई हुई आवाज़ में, तुर्क आ गया, भागो भागो, तुर्क आ गया, तुर्क भागो। कल्याणी आगे बढ़कर, पागल हो गए हो क्या? तुर्क कहाँ से आ गया? हिंदू ग्रामीण, नहीं नहीं, तुर्क आ गया, सबको लेकर जंगल में छिप जाओ, वहाँ वह आ रहा है। भाग जाता है। फिर भगदड़ की आवाज़। कल्याणी, यह भगदड़ कैसी मच रही है? आगे बढ़ती है। एक मुसलमान ग्रामीण का प्रवेश। मुसलमान ग्रामीण, बहन भाग चलो जल्दी जल्दी, वह तैमूर आ गया, मैंने अपनी आँखों से देखा, लूटते हुए आ रहा है वह लोग, हम लोग तो मेरे चलो बहन। कल्याणी, अरे कैसे, कैसा तैमूर, कहाँ का तैमूर? मुसलमान ग्रामीण नेपथ्य की ओर देखते हुए, तुम नहीं चलोगी? अरे वह आया। कल्याणी, तैमूर कौन? पुकार कर। बलकरण, ओ बलकरण। भगदड़ की आवाज़। दूसरे हिंदू ग्रामीण का प्रवेश। दूसरे हिंदू ग्रामीण, बहन कल्याणी सबको छोड़कर जल्दी से भागो, तभी जान बचेगी। जंगल में छिप जाओ, नहीं तो घर तलवार में ही चलो।
नहीं तो घर के तलघर में ही। चलो, चलो, मैं स, मेरे साथ समय नहीं है। कल्याणी घबराहट से, बलकरन दूध लेने गया है सुजान के घर। हिंदू ग्रामीण, सुजान के घर? तब तो बहुत अच्छा है, उसका कुछ नहीं बिगड़ेगा। सुजान का घर घास खास रास्ते से हटकर कोने में है। वह लोग सीधे रास्ते से चले जा रहे हैं। कल्याणी, कौन कौन आ रहे हैं? हिंदू ग्रामीण, तुर्क, तैमूर तुर्क आ गया आया है। बड़ी बड़ी भारी फौज लिए हुए है। कल्याणी डांटकर, तैमूर तुर्क बड़ी भारी फौज? हिंदू ग्रामीण, हाँ, अब समय बिल्कुल नहीं है। बलकरन को कुछ नहीं होगा। तुम जल्दी से तलघर में छुप जाओ। कल्याणी, नहीं, बलकरन को आने दो। मैं बलकरन के बिना नहीं जाऊँगी। पुकारती हुई, बलकरन, बलकरन। मुस, मुसलमान ग्रामीण, बहन चुप रहो, तुर्क सुन लेगा। चलो जल्दी चलो। कल्याणी का हाथ पकड़कर ले जाता है। बलकर बलकरन की ध्वनि धीरे धीरे शांत हो जाती है। स्तब्धता फिर भगदड़ तैमूर के सैनिकों का तलवारों सहित प्रवेश, घर की तलाशी और सामानों की तोड़फोड़, सैनिकों के सरदार ज़फ़र अली का अधिक उत्तेजित होना। ज़फ़र अली, कोई नहीं, कमबख्त सब भाग गए। एक सैनिक तखत के नीचे झाँक कर, यहाँ भी कोई नहीं है। ज़फ़र अली, मुबारक, इस वक्त आदमियों को कत्ल करने का हमारा उतना उद्देश्य नहीं है जितना सोना चांदी लूटने का। इस घर में देखो, कहीं कुछ है। मुबारक इधर उधर देखते हुए, कहीं कुछ नहीं सरदार, मामूली सी झोपड़ी है, यहाँ सोना चांदी कहाँ। ज़फ़र, मूर्ख हो तुम, इन तस्वीरों को पलटो, इनके पीछे दीवारों में कुछ होगा। ये लोग अपना सोना चांदी दीवारों में रखते हैं। मुबारक और उसका साथी अली बेग तलवार के से तस्वीरों को उलटते पलटते। अली बेग, कहीं कुछ नहीं है सरदार। मुबारक, सरदार अगर सोना चांदी इन लोगों के पास होगा भी तो वह लोग उसे अपने साथ लेकर भाग गए होंगे। ज़फ़र, देखो उस कोने में क्या है। अली बेग, कुछ बर्तन मालूम होते हैं सरदार। बर्तनों के पास जाकर उन्हें खोलता है। सरदार ये है। ज़फ़र हर्ष से, क्या है? सोना चांदी? अली बेग बर्तन पास लाकर, सरदार सोना चांदी तो नहीं, लेकिन उससे भी ज़्यादा कीमती चीज़ जिसकी आपको और हमको सख्त ज़रूरत है। ज़फ़र, क्या? मुबारक अली बेग के पास आकर, खाना।
तरह तरह की मिठाई। ओ छूकर, बिल्कुल ताज़ी गरम। ज़फ़र, नहीं नहीं, फेंक दो। रुक कर, अच्छा इधर लाओ। मुबारक, सरदार, मालूम होता है कि जल्दी में लोग खाना भी नहीं खा सके, ऐसे ही छोड़ गए। ज़फ़र हाथ से छूकर, हाँ गरम मिठाइयाँ हैं, लो तुम लोग भी लो, भूखे होंगे। मुबारक, सरदार पहले आप खाएँ। ज़फ़र, मैं तो खाऊँगा ही, लो तुम भी लो। मुबारक को देता है, अच्छी मिठाइयाँ हैं, अली बेग से तुम भी ले लो। अली बेग आगे बढ़कर हाथ फैलाते हुए, सरदार जी तो कबूल करें। खाते हुए, बहुत ही जायकेदार, दो दिन से खाना नहीं मिला। मुबारक सहसा, लेकिन सरदार रुक जाइए, कहीं इन मिठाइयों में जहर ना मिला हो। ज़फ़र, बेवकूफ़ हो तुम, यहाँ के लोग इतने सीधे हैं कि वे ये बातें करना जानते ही नहीं। और फिर हमने अपना धावा इतनी जल्दी बोला कि किसी का किसी को ऐसा करने या सोचने का वक्त नहीं मिला होगा। अली बेग, सरदार ठीक फरमाते हैं। ज़फ़र, और फिर दो दिन बाद इतना अच्छा खाना नसीब हुआ है, अगर इसी तरह मरना है तो मिठाइयाँ खाकर क्यों ना मरे। अली बेग, सरदार ने क्या बात कही है, मिठाइयाँ खाकर क्यों ना मरे। मुबारक, सच बात है सरदार, भूख से तो मर ही रहे हैं, फिर यह मिठाइयाँ क्यों छोड़ी जाए। ज़फ़र खाते हुए, इसलिए मैं खा रहा हूँ। वह क्या कहना है, वाह कहता है, वाह क्या कहना है, यहाँ के लोग मिठाइयाँ बनाना भी खूब जानते हैं। अली बेग, सरदार मुझे तो ऐसा मालूम होता है कि वह लोग हम लोगों के लिए ही मिठाइयाँ छोड़ गए। मुबारक, यह कैसे? अली बेग, यह ऐसे कि उन्होंने समझा होगा कि मिठाइयाँ मिठाइयों को खाने के बाद हम लोग का गुस्सा कम हो जाएगा और लूटमार कम करेंगे। ज़फ़र हँसते हुए, हम लोग हम लोगों का गुस्सा कम हो जाएगा, हा हा हा, हम लूट मार कम करेंगे, हा हा हा, खूब कहा। समवेत हँसी। नेपथ्य में तेज आवाज़ से, चुप रहो कमबख्त कमबख्तो। तैमूर लंग का प्रवेश। वह लंगड़ाते हुए आगे बढ़ता है, उसे देखता है कि सब चौंक पड़ते हैं। मिठाइयाँ ज़मीन पर फेंक फेंककर फ़ौजी ढंग से खड़े हो जाते हैं। सन्नाटा छा जाता है। तैमूर लंग तीनों को घूरता हुआ आगे बढ़ता है। तैमूर तेज़ आवाज़ में, कमबख्तों, इस तरह तुम हिंदुस्तान की दौलत गाज़ी तैमूर के ख़ज़ाने में भरोगे? जब तुम्हें कत्ल करना चाहिए तब तुम आराम से तख़्त पर बैठे हो। जब तुम्हें जवाहरात ढूँढने चाहिए तब तुम नाश्ता कर रहे हो और जब तुम्हें धावा बोलना चाहिए तब तुम लोग मिलकर क़हक़हे लगाते हो। जवाब दो। सब चुप रहते हैं। तैमूर फिर तेज़ आवाज़ में, मैंने अफ़गानिस्तान के बाद हिंदुस्तान पर इसलिए रुख़ किया था कि मेरे सिपाही दौलत लूटने के बदले आराम में खाना ढूँढते फिरें। मैं बिना बताए देखना चाहता हूँ कि तुम किस तरह मेरे हुक्म को अंजाम दे रहे हो। इसलिए मैंने सब सिपाहियों को बाहर छोड़ दिया है। तुम यहाँ मौज मना रहे हो, जबकि गाज़ी तैमूर तीन दिन से भूखा है। मैंने तुम्हें क्या हुक्म दिया था सरदार? ज़फ़र सैनिक ढंग से सैनिक ढंग से, यह कि आज शाम तक अमरकोट पहुँच जाना है। तैमूर, तो अमरकोट पहुँचने का यही रास्ता है? बदबख़्त गाज़ी तैमूर के सिपाहियों को रास्ता दिखाने की ज़िम्मेदारी किस पर है? तुम पर। और तुम ऐसा करते हो, अमरकोट का रास्ता खोजोगे? फिर सन्नाटा। तैमूर, मैं मेरे हुक्म को किसने अंजाम दिया? तुमने। तुमने तुम्हारे सिपाही की तलवार पर खून का एक भी धब्बा नहीं है। तुम लोग सिपाही हो, बोलो क्या चाहते हो? क्या खाना खाने के बाद तुम्हारे नाच गाने का भी इंतज़ाम किया जाए? खड़े क्या हो, जाओ, शाम तक अमरकोट पहुँचने का हुक्म पूरा करो, जाओ। तीन सैनिकों का शीघ्रता से प्रस्थान। तैमूर स्वयं गला सूख रहा है। ती, तीन दिन से खाना नहीं मिला नहीं मिला। कल से तो पानी भी नसीब नहीं हुआ। गला सूख रहा है। ओठ चाटते हैं। इधर उधर पड़े हुए बर्तनों को देखते हुए, सब खाली कमबख्तों में ने कुछ नहीं छोड़ा। लेकिन कोई बात नहीं, हमारी किस्मत में आराम कहाँ। बलकरन का दूध लिए हुए प्रवेश। बलकरन पुकारते हुए, माँ माँ, मैं दूध ले आया। तैमूर चौंक कर, दूध? बलकरन उजाड़ घर को देखते हुए, यह सब क्या? तैमूर को देख देखा। ए, तुम कौन? पुकार कर, माँ माँ, कुछ उत्तर न पाकर, मेरी माँ कहाँ है? तैमूर को घूरते हुए, इस तरह मेरे घर में घुस अपने बोल अपने घुस आने वाले तुम कौन हो? तैमूर। ज़ोर से। ख़ामोश! ग़ाज़ी तैमूर से यह नाचीज़ सवाल करता है कि तुम कौन हो? कमबख़्त, अगर बात करने की तमीज़ नहीं तो ख़ामोश रहो। बलकरन। धीरे से। ग़ाज़ी तैमूर। तैमूर। इस नाम को नहीं जानते? दुनिया का ज़र्रा ज़र्रा जिसके कदमों को चूम चुका है, उससे सवाल करता है कि तुम कौन हो? मेरी तलवार से पूछा कि यह तेरे खून में डूबकर तुझे मेरा नाम बताएगी। लेकिन ठहर, ये इधर दूध ला, इसे इस वक्त मेरे लिए ख़ुदा ने भेजा है। बलकरन। यह मेरी वर्षगांठ के लिए मैं इसे अपनी माँ के सिवा किसी को नहीं दे सकता। तैमूर। पर मैं इसे ले सकता हूँ। दूध छीनकर अट्टहास करते हुए। बता, दूध मेरा है कि नहीं? अब तुझे इस तलवार से काट दूँ? बलकरन। क्या तुम क्या तुम खून बहाना चाहते हो? तैमूर। तू बड़ा निडर मालूम होता है। इधर आ मेरी तलवार के सामने। बलकरन। मेरे पास तो सिर्फ़ चाकू है। मुझे भी तलवार दो, तब तो सामने आऊँ। तैमूर। अच्छा, तू मुझसे दो हाथ लड़ने का भी हौसला रखता है? पर पहले मैं दूध पीऊँगा, गला सूख रहा है। तख़्त पर तलवार रखकर दूध पीता है। बलकरन दौड़कर तलवार उठा लेता है। तैमूर। दूध पीकर मेरी तलवार। बलकरन। वह अब मेरे हाथ में है। अब तुम मुझसे लड़ सकते हो, सामने आ जाओ। तैमूर। बालक का वाक्य दोहराते हुए। सामने आओ? शाबाश! लेकिन मेरी तलवार तुझसे नहीं संभलेगी बच्चे, इधर ला। बलकरन। जैसे दूध छीन लिया था, वैसे तलवार भी छीन लो। तैमूर। छीन लूँ? बलकरन। छीन लो। पर लड़ने वाले तलवार नहीं छीनते, वार करते हैं। तैमूर। तेरा कहना सही है। मालूम होता है तू बहादुर है, मेरी फ़ौज में भर्ती होगा। बलकरन। नहीं, टट्टता से नहीं। तैमूर। तो अब तुझे ज़्यादा देर तक ज़िंदा नहीं रखूँगा। यह मेरी तलवार।
बलकरन: छीन ली। लेकिन यह बहादुरी नहीं है। मेरे पास यह चाकू है, इसी से लड़ूँगा। तैमूर: चाकू से लड़ेगा? हा हा हा। बलकरन: हाँ, थोड़ी देर पहले मैंने इसे तेज़ किया है। देखो, यह कितना तेज़ है। उंगली में चुभाकर खून की बूँद दिखाते हुए, मेरी उंगली से खून निकाल सकता है। तैमूर: शाबाश! तैमूर के दिल में रहम नहीं है, लेकिन तेरी बात सुनकर मैं। बलकरन: इन बातों से क्या? चलाओ ना अपनी तलवार, मैं भागूँगा नहीं। तैमूर: तू भागेगा नहीं? तू बहादुर शेर है। मैं तुझ पर तलवार नहीं चला सकता। चाकू वाले बहादुर, तेरा नाम क्या है? बलकरन: दुश्मन नाम नहीं पूछता, वार करता है। तैमूर: लेकिन तेरी बहादुरी देखकर मैं तुझे दुश्मन नहीं मानता। दुश्मन नहीं मानता। तू अपना नाम बता। बलकरन, बलकरन। तैमूर नाम दोहराते हुए, बलकरन, बलकरन। हिंदुस्तान की दौलतों में भी एक दौलत है बलकरन। गाज़ी तैमूर एहसान नहीं भूलता। जो उसकी थकावट दूर करने के लिए दूध हाज़िर कर सकता है, उसके खून से वह अपनी तलवार नहीं रंगेगा। बलकरन: पर दूध मैंने हाज़िर नहीं किया, वह तो तुमने छीन लिया। तैमूर: एक ही बात है, दूध मैंने मेरे ही हाथ में पाया। मैं तेरी जान बख्शता हूँ। मैं तेरी एक इच्छा भी पूरी कर सकता हूँ। बलकरन: मुझे कुछ नहीं चाहिए। तैमूर: नहीं, तू मेरा छोटा सा बहादुर दोस्त है, चाकू वाला दोस्त, और उस हैसियत से तेरा मुझ पर हक है। बलकरन: तो मेरी माँ कहाँ है? तैमूर: मैं नहीं जानता। इतना कह सकता हूँ कि मेरे सिपाही ने किसी का कत्ल नहीं किया, क्योंकि उनकी तलवारों पर खून का एक भी धब्बा नहीं था। बलकरन: अगर तुम मेरी एक इच्छा पूरी करना चाहते हो तो तुमसे यह कहूँगा कि मेरे गाँव में गाँव से बाहर चले जाओ। तैमूर: गाँव से बाहर चले जाओ? मंज़ूर, मैं दूसरे गाँव को चला जाऊँगा। तेरा दूध और चाकू मुझे हमेशा याद रहेगा। बलकरन: धन्यवाद। तैमूर: मैं कुछ नहीं जान समझा। खैर, तैमूर की ज़िंदगी में नई बात हुई। तैमूर के सामने कम लोग आते हैं, पर तू आया। तैमूर किसी को साफ़ नहीं करता, पर आज उसने तुझे माफ़ किया। तैमूर किसी को माफ़ नहीं करता, लेकिन।
क्या हुआ? आज उसने उसे माफ़ किया। बलकरण, मैं भी कुछ समझा नहीं। तैमूर, तू तैमूर की बराबरी करना चाहता है, लेकिन तू उससे भी बड़ा है। तेरा चाकू उसकी तलवार से भी तेज निकला। तैमूर खूंखार है, पर वह बहादुरी को सलाम करता है। बहादुर बच्चे को तैमूर का सलाम। बलकरण, सलाम। तैमूर, मैं तेरे गाँव को हाथ नहीं लगाऊँगा। सिपाहियों को देकर वापस हुक्म ले हुक्म देकर वापस कर दूँगा। खुदा हाफिज। बलकरण, मैं देखते तैमूर बहादुरी को सलाम करता हूँ। माँ माँ। कल्याणी, बेटा बेटा बलकरण। बलकरण, माँ तू रोती क्यों न क्यों है? तू यहाँ तू कहाँ थी? कल्याणी, बेटा तैमूर के सिपाही आए थे, उनसे बचने के लिए चौधरी दादा मुझे तलवार में खींच ले गए थे, तलघर में खींच ले गए थे। तुझे तो कुछ नहीं हुआ? कहीं चोट तो नहीं आई? बेटा कैसा था तैमूर? बलकरण, तैमूर सिपाही की तरह रोबाली चेहरा, मोटे मोटे हाथ, ऊँची नाक, हाथ से तलवार, पर मैं डरा नहीं। मेरे पास भी चाकू था जिसने जिससे मैंने सवेरे ही तेज किया था। कल्याणी हँसते हुए, उसकी तलवार के सामने तेरा चाकू किस काम आता? बलकरण, इसी चाकू ने तो उसे चौंका दिया था। माँ, मुझे यह चाकू वाला दोस्त कहता है। कल्याणी, अच्छा? बलकरण, हाँ, मैंने उससे कहा यह चाकू बड़ा तेज है, मैंने मैं मैंने सवेरे ही इस पर धार रखी है। मैंने उसे अपनी उंगली चीरकर दिखा दी और वह चीख पड़ा। देखो यह खून। कल्याणी, ओ यह खून। बलकरण, बस इसी तरह वह तैमूर चौंक पड़ा था। माँ, तैमूर कहता है कि तेरा चाकू मेरी तलवार से भी तेज है। कल्याणी, तू सबसे फले फूले, तेरी उम्र दिन दुनी दुनी रात चौगुनी हो। भारत भगवान को हजार हजार बार धन्यवाद है कि उसने मेरे बच्चे की तैमूर से रक्षा की। बलकरण, यह सब तेरी तेरा ही आशीर्वाद है माँ। और कल्याणी, और क्या?
बलकरण, तू चाँद लगाने के लिए कहती थी ना, मेरी उंगली के खून का ही चंदन लगा दे। चंदन लगाने के लिए कह रही थी बेटा उसकी माँ। कल्याणी, उंगली के खून का तिलक लगाऊँ, यही सही है मेरे लाल। वीर बालक की वर्षगांठ है, तेरी बारहवीं वर्षगांठ ऐसे ही मनाई जाए। कल्याण बलकरण की उंगली से खून लेकर तिलक लगाती, धीरे धीरे पर्दा करती। I hope you all are understand. Do read the read this chapter again and again. Thank you.